नमस्ते दोस्तों, Kavita Kitchen Recipes में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं दिवाली स्पेशल सीरीज, यानी कि एकदम हलवाई स्टाइल खास्ता करारे मुँह में घुलने वाले परफेक्ट शक्करपाले की रेसिपी। बनाना इसे बहुत ही आसान है। परफेक्ट नाप के साथ रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही रेसिपी पसंद आने पर वीडियो को लाइक शेयर कीजिए। तो ये बढ़िया से खास्ता शक्कर पाले बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लगभग आधा कटोरी देसी घी लिया है। अब हम घी को एक मिक्सिंग बाउल में डालेंगे। तो देखिए सभी घी को हमने एक बाउल में निकाल लिया है। जिस कटोरी से हमने देसी घी लिया था सेम उसी कटोरी से हम इसमें दो कटोरी पानी डालेंगे। और देखिए मैंने इसमें दो कटोरी पानी डाला है। अब हम इसमें चीनी डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर सेम कटोरी से एक कटोरी चीनी डाला है। चीनी आप अपने हिसाब से थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं। मिला देंगे सभी चीज़ों को अच्छे से और इसके बाद गैस ऑन करके कढ़ाई को गैस के ऊपर रखेंगे और मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए चीनी को हम अच्छे से मेल्ट होने तक पकाएंगे। आप चाहे तो घी को सूखे मैदे में भी डाल सकते हैं, लेकिन इस तरह चाशनी में घी डालने से शक्कर पाले जो है काफ़ी अच्छे से खास्ता और नरम बन के तैयार हो जाते हैं। तीन से चार मिनट के लगभग हो चुके हैं और आप देख सकते हैं चीनी जो यहाँ पर धीरे धीरे अच्छे से मेल्ट होना शुरू हो चुकी है। जैसे ही चीनी जो है अच्छे से मेल्ट हो जाएगी हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और इस चाशनी को पूरी तरीके से ठंडा करेंगे। चाशनी ठंडी हो रही है तब तक हम मैदे को नाप लेते हैं। जिस कटोरी से हमने चीनी डाला है सेम उसी कटोरी से हम इसमें तीन कटोरी मैदा डालेंगे। वजन के हिसाब से देखेंगे तो मैंने यहाँ पर ये लगभग आधा केजी मैदा लिया है। मैदे को मैंने अच्छे से छान के डाला है। अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा फ्लेवर के लिए इलायची का पाउडर डालेंगे। साथ ही हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर लगभग एक चुटकी नमक का इस्तेमाल किया है। कोई भी मीठी चीज़ बनाते समय थोड़ा सा नमक का इस्तेमाल ज़रूर करें। थोड़ी देर के बाद हम देखेंगे चाशनी जो यहाँ पर काफ़ी अच्छे से ठंडी हो चुकी है। तो अब हम इसे मैदे में डालकर अच्छे से आटा लगाएंगे। ध्यान रखें एक साथ चाशनी बिल्कुल भी ना डालें। मैदे के हिसाब से हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके चाशनी डालेंगे। और ध्यान रखें शक्कर पारे के लिए हम जो डो लगाते हैं इसे हल्के हाथ से गूंदना है। जैसे कि हम रोटी वगैरह लगाने के लिए आटा गूंदते हैं तो उसे थोड़ा सा कस के गूंदते हैं, लेकिन इसे बिल्कुल हल्के हाथों से गूंदना है। ऐसा करने से क्या होता है कि शक्कर पारे में काफ़ी अच्छे से लेयर बनती है, साथ ही शक्कर पारे बहुत ही अच्छे से खास्ता बन के तैयार हो जाते हैं। और देखिए धीरे धीरे करके सभी बची हुई चाशनी को भी हमने मैदे के आटे में डाल दिया है। मिला देंगे इसे अच्छे से। तीन कटोरी मैदे के लिए एक कटोरी चीनी, दो कटोरी पानी और आधा कटोरी देसी घी का नाप एकदम परफेक्ट है। तो देखिए मैंने यहाँ पर मैदे को अच्छे से गूंद लिया है। अब हम क्या करेंगे, इस डो को लगभग दस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि डो जो है अच्छे से सेट हो जाए। जैसे ही डो यहाँ पर अच्छे से सेट हो जाएगा हम शक्कर पारा बनाना शुरू करेंगे। तो देखिए डो यहाँ पर काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है।
अब हम इसमें से थोड़ा सा डो लेंगे और इसकी पतली सी रोटी बनाकर तैयार करेंगे, जैसे कि हम चपाती वगैरह बनाते हैं। बस ऐसे ही रोटी हमें बनानी है। काफ़ी सारे लेयर्स के लिए मैंने यहाँ पर थोड़े से अलग तरीके के ट्रिक्स बताए हैं, इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। तो देखिए यहाँ पर थोड़ा सा सूखा मैदा लगाकर हम इसे बेलेंगे। चपाती बेलते इससे हमें थोड़ा सा मोटा ही रखना है। काफ़ी सारे लोगों की शिकायत रहती है कि शक्कर पाला जो है परफेक्ट नहीं बनता, यानी कि तेल में डालने के बाद ये बिखर जाता है या तो ज़्यादा कड़ा हो जाता है, यानी कि परफेक्ट हलवाई जैसे खास्ता बिल्कुल भी नहीं बनता। लेकिन आज के इस वीडियो में मैंने आपको बहुत आसान तरीके से हलवाई स्टाइल परफेक्ट खास्ता करारे शक्कर पारे बनाने के कई सारे टिप्स बताए हैं, जिन्हें फॉलो करके आप भी आसानी से ये खास्ता शक्कर पारे जो है घर पर बना सकते हैं। और देखिए इस तरह से हमने इसकी रोटी बना ली है। अब हम क्या करेंगे, इसे दोनों साइड से ऐसे फोल्ड करेंगे। इस तरह से रोटी को फोल्ड करने से काफ़ी सारे लेयर जो है शक्कर पारे में बन जाते हैं, साथ ही शक्कर पारे खास्ता भी बन जाते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इसे चौकोन शेप में बेलेंगे। आप चाहे तो इसे राउंड शेप में भी बेल सकते हैं, लेकिन इस तरह चौकोन शेप में हल्का सा मोटा बेलने से शक्कर पाले जो है काटने में भी आसानी हो जाती है। और देखिए हल्की सी मोटी रोटी जो है हमने बनाकर तैयार कर ली है। अब हम क्या करेंगे, इसके किनारों को कट करेंगे, यानी कि इसे चौकोन शेप देंगे। इस तरह चारों किनारों को हमें अच्छे से कट करना है। इससे शक्कर पारे में काफ़ी अच्छे से शेप आता है। और इसके बाद इसके छोटे छोटे पीसेस करेंगे। शक्कर पारे को आप अपने हिसाब से छोटे या बड़े साइज़ में कट कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर ये मीडियम साइज़ के पीसेस को कट कर लिया है, क्योंकि फ्राई होने के बाद ये और भी फूल जाते हैं। तो देखिए इस तरह से सभी शक्कर पालों को हमने अच्छे से काट कर तैयार कर लिया है। और इस शक्कर पारे की मोटाई आप देख सकते हैं, बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम इसे प्लेट में रखेंगे और सेम प्रोसेस से बाकी के सभी शक्कर पालों को इस तरह से कट करके तैयार करेंगे। तीन से चार मिनट के लगभग हो चुके हैं और आप देख सकते हैं सभी शक्कर पालों को हमने कट करके तैयार कर लिया है। तो अब हम चलते इसे फ्राई करने के प्रोसेस में। इसके लिए गैस ऑन करके मैंने पहले ही कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल अच्छे से गर्म हुआ कि नहीं ये देखने के लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा मैदे का बॉल करके डाला है। और देख सकते हैं आप बॉल बहुत ही अच्छे से ऊपर तैर के आ रहा है, इसका मतलब तेल हमारा परफेक्ट गर्म हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके शक्कर पाले डालेंगे। इस तरह से मैंने शक्कर पारों को तेल में डाल दिया है। शुरू के कुछ सेकंड के लिए हम इसमें ज़रा भी टच नहीं करेंगे। थोड़ी देर के बाद ये अलग होके अपने आप ऊपर आ जाते हैं। और देखिए आप देख सकते हैं धीरे धीरे शक्कर पाले जो है अपने आप खिले खिले होकर ऊपर आने लगे हैं। अब हम क्या करेंगे, इसे हल्के हाथ से ऐसे हिलाएंगे और इसके बाद लो टू मीडियम फ्लेम पे लगभग इसे चार से पाँच मिनट के लिए हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई करेंगे।
शक्कर पारे परफेक्ट खास्ता बनाने के लिए तेल का सही से गर्म होना भी काफ़ी ज़रूरी है। थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे धीरे धीरे शक्कर पारों का कलर जो है अच्छे से चेंज होना शुरू हो गया है और इसकी लेयर भी आप देख सकते हैं। बहुत ही बढ़िया लेयर जो है इस शक्कर पारे में दिख रही है। तो अब हम क्या करेंगे, फिर से मीडियम फ्लेम पे इसे दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से उलट पुलट करते बिल्कुल धीमे आंच पे हमने इस शक्कर पालों को अच्छे से फ्राई कर लिया है। अगर आप इसे हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो शक्कर पाले जो है ऊपर से जल्दी जल जाएंगे, साथ ही अंदर से कच्चे रहते हैं। इसीलिए शंकर पालों को फ्राई करते समय इस बात का हमें खास ध्यान रखना है। अब हम क्या करेंगे, इसे एक छलनी पे निकालेंगे। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से सभी शक्कर पालों को हमें एक छलनी में निकालना है ताकि इसमें जो भी थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा ऑयल होता है वो नीचे चला जाएगा। और सेम प्रोसेस से हम बाकी के सभी शक्कर पारों को इस तरह से बनाकर तैयार करेंगे। तो देखिए सभी शक्कर पारों को मैंने अच्छे से फ्राई करके तैयार कर लिया है। अगर आप इस तरह से शक्कर पारे बनाएंगे तो आपके शक्कर पारे भी एकदम हलवाई स्टाइल परफेक्ट खास्ता बनेंगे। काफ़ी सारे टिप्स के साथ रेसिपी आप लोगों के साथ मैंने शेयर की है। इस दिवाली पे शक्कर पारा की रेसिपी को आप ज़रूर बनाइए। उम्मीद है कि आपको आज की ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।